Assalamu alaikum students, welcome back to the lecture. Now we are going to discuss about the sufficient condition for differentiability. हमने जो है ये कंडीशन ऑलरेडी डिस्कस की हुई है। जस्ट अब हम ये देखना चाह रहे हैं कि अगर हम सी आर इक्वेशंस की मदद से या पार्शियल डेरिवेटिव्स जो हमने फाइंड किए होंगे उनकी हेल्प से हम किस तरह जो है वो डेरिवेटिव फाइंड आउट कर सकते हैं। अब अब हम जो है ये चीज़ जो है वो देखने चाह रहे हैं। यहाँ पर जो है हमने ये जो you consider किया है ये हमारे पास जो है वो रियल फंक्शन ही है, ठीक है, और वी हमारे पास यहाँ पर इमेजिनरी, you और वी जो है वो दोनों हमारे पास रियल फंक्शंस है और यू हमारे पास रियल पार्ट है और वी हमारे पास जो है वो इमेजिनरी पार्ट है कम्प्लेक्स फंक्शन का। अब पहली बात तो ये कि ये दोनों जो हैं ये कॉन्टीन्यूस हों, दोनों फंक्शंस ये कॉन्टीन्यूस हों और इनके continuous first order partial derivative हों in some neighbourhood of point Z, किसी पॉइंट जी की नेबरहुड में, और ये कॉन्टीन्यूस हों। और फिर हम क्या कहें कि यू और वी जो है वो क्या सेटिस्फाई कर रहे हो, सी आर इक्वेशन सेटिस्फाई कर रहे हो उस पॉइंट जी पे, तो then फिर हम उस कम्प्लेक्स फंक्शन को कहेंगे कि वो कम्प्लेक्स फंक्शन जो है हमारा ये से एफ ऑफ जी ये डिफरेंशिएबल है, ठीक है। दो चीज़ें हमने कही, एक तो हमने कहा कि ये जो दोनों रियल फंक्शंस हम ले रहे हैं, जो कि हम पहले भी मैंने आपको डिटेल में बताया कि ये यू वाला फंक्शन जो है वो एज आ रियल पार्ट और वी वाला फंक्शन जो है वो एज आ इमेजिनरी पार्ट है इस जी फंक्शन का, लेकिन इटसेल्फ ये दोनों जो है वो रियल फंक्शंस है। ये इमेजिनरी से योटा की वजह से होता है। और फिर हम क्या कह रहे हैं कि ये एक तो ये कॉन्टीन्यूस हो एट जी पे और उसकी नेबरहुड में, ठीक है। और दूसरी बात हम ये कह रहे हैं कि सी आर इक्वेशंस जो हैं वो सेटिस्फाई करें उस जी वाले पॉइंट पे, तो फिर ये कम्प्लेक्स फंक्शन जो एफ ऑफ जी वाला है जिसको हमने you x comma Y का फंक्शन लिया हुआ है, इसी तरह वी को भी हमने एक्स और वाई का फंक्शन लिया है, तो फिर ये दोनों जो हैं हमारे पास ये वाला फंक्शन जो है वो डिफरेंशिएबल होगा। अब अगर ये फंक्शन डिफरेंशिएबल है तो फिर इसके डेरिवेटिव की ये f of dash of z की वैल्यू जो है वो किसके इक्वल होगी, ये हमारी इक्वल होगी partial u over partial x plus iota partial v over partial x के, ठीक है। या तो हम ये यूज़ करेंगे क्योंकि ये सी आर इक्वेशंस को सेटिस्फाई कर रहा है, तो सी आर इक्वेशन से हमें ये क्या पता चलता है कि you x जो है वो हमारा किसके इक्वल आएगा, वी वाई के, और जो है we x जो है वो हमारा इक्वल आएगा माइनस यू वाई के। अब ये सी आर इक्वेशन क्योंकि सेटिस्फाई हो रही हैं तो u x over partial partial u over partial x ये you x के इक्वल है, तो ये हमारा partial v over partial y मतलब वी वाई के इक्वल हमने लिख दिया। और दूसरा ये हमारे पास जो है we x जो है ये partial v over partial x, इसकी प्लेस पे फिर हमने ये यूज़ कर लिया partial u over partial y, मतलब इन दोनों में से कोई एक एक्सप्रेशन जो है वो हम यूज़ कर सकते हैं डेरिवेटिव की वैल्यू फाइंड करते करने के लिए अगर ये कंडीशंस जो है वो सेटिस्फाई कर रहा है। अब इसकी एप्लीकेशंस की तरफ हम लोग जो है बेसिकली मूव करना जा रहे हैं।
हमें पता है कि जो पहले भी मैंने आपको बताया कि जो पॉलिनोमियल है और जो ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस है, ये जो है वो हमारे पास क्या है, इंटायर फंक्शन है। अब लॉग ऑफ जी जो है ये भी हमारे पास जो है वो ये सिर्फ नेगेटिव वैल्यूज़ के लिए डिफाइन नहीं है, इसलिए ये इंटायर फंक्शन तो नहीं है। इंटायर फंक्शन वो है हमारे पास जो पूरे के पूरे कम्प्लेक्स प्लेन पे जो है वो डिफाइन हो। तो ये तीन हमारे पास जो है ये इंटायर फंक्शन है, इसलिए ये कॉन्टीन्यूस भी है और डिफरेंशिएबल भी है पूरे के पूरे कम्प्लेक्स प्लेन पे। अब ये लॉग ऑफ जी जो है ये भी आ, हमारे पास है, लेकिन इसमें हमारे पास डोमेन जो है वो रिस्ट्रिक्ट है कि नेगेटिव रियल एक्सिस पे जो आते हैं वो नंबर्स हम इसके लिए जो है वो कंसीडर नहीं कर सकते। अब यहाँ पर एक फंक्शन है, पहले हमने इसकी Differentiability चेक करनी है कि हमारे पास इसकी Differentiability क्या आ रही है। Differentiability जो है वो इस फंक्शन की हम चेक करने जा रहे हैं। ये फंक्शन हमें गिवन है f of z is equal to z square. अब z हमारे पास अगर जो है वो x प्लस आयोटा वाई के इक्वल है, ठीक है, तो यहाँ पर हमारे ठीक यहाँ पर z जो है वो हमारा इक्वल है, z is equal to हमने लिया हुआ है x प्लस आयोटा वाई। तो इसका जब हम स्केयर लेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा x square plus iota square y square और टू एक्स वाई आयोटा। अब हमें पता है कि जो आयोटा स्केयर है वो हमारा इक्वल होता है माइनस वन के, तो यहाँ पर ये माइनस वाई स्केयर आ गया और plus two x y iota ये हमारे पास आ गया। अब हमें जो है इसके लिए सी आर इक्वेशंस को हमने चेक करना है कि वो हमारी जो है वो सेटिस्फाई हो रही है या नहीं। अब इसमें जो रियल वाला पार्ट है, अगर इस फंक्शन में हम ऑब्जर्व करें तो जो इसका रियल वाला पार्ट है वो हमारे पास आ रहा है एक्स प्लस वाई, इसको हमने यू का नाम दे दिया, और जो इमेजिनरी पार्ट है वो टू एक्स वाई हमारा आ रहा है। अब इसके जो है वो हमने डेरिवेटिव्स जो है वो फाइंड कर लिए, यू एक्स और यू वाई हमने फाइंड कर लिए हैं। यू एक्स हमारा यहाँ से क्या आ जाएगा एक्स के, और अगर हम यू वाई फाइंड करें तो ये minus y square x square का तो ज़ीरो हो जाना है ना, यू वाई हमारा आ जाएगा माइनस टू वाई। इसी तरह वी एक्स की वैल्यू यहाँ से हम देखेंगे तो वी एक्स की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास टू वाई, क्योंकि जब एक्स के रिस्पेक्ट डेरिवेटिव लेंगे तो ये टू एक्स तो हमारे पास टू एक्स वाई है, तो एक्स के रिस्पेक्ट हम partial over partial x find कर रहे हैं, तो ये जो टू वाई है ये एज अ कांस्टेंट ट्रीट होगा और एक्स का डेरिवेटिव वन आ जाएगा, तो ये हमारे पास आ जाएगा टू वाई। अब इसी तरह वी वाई जो है वो हमारा आ जाएगा टू एक्स। यहाँ से हम क्लियरली देख सकते हैं कि हमारा जो है यू एक्स किसके इक्वल आ रहा है वी वाई के, ये पहली हमारी सी आर इक्वेशन थी, और दूसरा हमारे वी एक्स जो है वो यू वाई के इक्वल आ रहा है for all x and y belongs to real. हमारे पास एक्स और वाई की कोई भी वैल्यू हो उसके लिए ये सी आर इक्वेशन जो है वो सेटिस्फाई कर रही हैं, ठीक है। तो इसका मतलब है कि सी आर इक्वेशन जो है वो होल रियल प्लेन में जो है वो क्या कर रही हैं, सेटिस्फाई कर रही हैं, और इनके पार्शियल डेरिवेटिव जो है वो भी कॉन्टीन्यूस हैं। अगर पार्शियल डेरिवेटिव कॉन्टीन्यूस है, सी आर इक्वेशंस भी सेटिस्फाई कर रही हैं, तो जो अभी हमने सफिशिएंट कंडीशन डिस्कस की है Differentiability के लिए, तो फिर यहाँ से हमें क्या पता चल गया कि f of z is equal to z square, ये वाला फंक्शन हमारा क्या हो गया डिफरेंशिएबल एवरीवेयर। अगर ये डिफरेंशिएबल एवरीवेयर हो गया, सी आर इक्वेशन सेटिस्फाई कर रही है और कॉन्टीन्यूस भी है, अगर ये तीनों कंडीशन है तो फिर ये फंक्शन जो है वो हमारे पास एक तो एनालिटिक हो जाएगा। अब एनालिटिक होने के बाद अगली बात हम क्या कर रहे हैं कि ये हमारा एंटायर फंक्शन भी है। क्यों हमने इसको एंटायर कहा? क्योंकि ये एक्स और वाई की हर वैल्यू के लिए ये सी आर इक्वेशंस जो हैं वो हमारी सेटिस्फाई कर रही हैं। तो फिर ये हमारे पास जो है ये एंटायर फंक्शन हो गया, क्योंकि पूरे प्लेन पे ये कॉन्टीन्यूस भी था, पूरे प्लेन पे सी आर इक्वेशन सेटिस्फाई कर रही हैं। तो फाइनली हमें क्या पता चल गया कि ये फंक्शन जो है ये हमारा क्या हो गया है, एंटायर फंक्शन हो गया। अब नेक्स्ट एक और एग्जांपल है, इसमें भी हमें जो है वो Differentiability ही चेक करनी है। इसमें भी सबसे पहले हम रियल और इमेजिनरी पार्ट जो है वो सेपरेट सेपरेट कर लेते हैं। इसमें अगर हम देखें जी मोड का स्केयर है तो जी हमारे पास यहाँ पर इक्वल है एक्स प्लस अयोटा वाई के, और जी का जो मॉडुलस है वो हमारा इक्वल होगा x square plus y square और इसका स्केयर रूट। अब इसका होल हमने जो है वो स्केयर लेना है तो ये हमारे पास आ जाएगा x square plus y square, ये टर्म आ गई। अब इसमें हम देख सकते हैं कि रियल पार्ट तो हमारे पास आ रहा है x square plus y square, और इसमें जो इमेजिनरी पार्ट है वो ज़ीरो है, क्योंकि इसमें जो इमेजिनरी पार्ट है वो हमारा ज़ीरो आ रहा है। यहाँ पर अयोटा वाली कोई भी टर्म नहीं आ रही, तो इसको हम अयोटा टाइम्स ज़ीरो लिख सकते हैं। तो इमेजिनरी पार्ट हमारा इसका ज़ीरो है और रियल पार्ट हमारा इसका x square plus y square आ रहा है। इसका you x हमने फाइंड किया वो टू एक्स है, यू वाई फाइंड किया वो टू वाई है, we x हमारा एक्स है और वी वाई भी ज़ीरो है। तो यहाँ से भी हम जो है वो देख सकते हैं कि you x हमारा जो है वो यू वाई के इक्वल इक्वल तो नहीं आ रहा, लेकिन हमें यहाँ से कोई कंडीशन मिल रही है कि कब ये दोनों जो है वो इक्वल होंगे। अब क्या कंडीशन हमें मिल रही है, you x हमारा टू एक्स था और यू वी वाई जो है वो हमारा था ज़ीरो, ठीक है। तो यहाँ से हमें पता चला कि two x is equal to zero आ रहा है, तो x is equal to zero पे ये कंडीशन हमारी सेटिस्फाई हो रही है। और दूसरी हमारे पास क्या थी, we x zero था और यू वाई जो है वो हमारा टू वाई आ रहा है। तो सी आर इक्वेशन हमारे पास ये है कि you x equal to हमारा आना चाहिए माइनस यू वाई के, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास फिर y, ये माइनस टू वाई, वाई की वैल्यू हमारे पास यहाँ से क्या आ जाएगी, ज़ीरो। एक्स की भी हमारे पास ज़ीरो आ गई और दूसरी कंडीशन से वाई भी जो है वो ज़ीरो आ गया। तो यहाँ से फिर हमें क्या पता चला कि ये डिफरेंशिएबल है only at z is equal to zero, means सिर्फ ये z is equal to zero zero, मतलब x भी ज़ीरो वाई भी ज़ीरो, ये x और y, x कोमा वाई की वैल्यूज़ ली हैं। x भी जब ज़ीरो होगा y भी ज़ीरो होगा तो तब हमारा ये z ज़ीरो है। ये सिर्फ z is equal to zero पे ये कंडीशंस जो है वो सेटिस्फाई कर रही हैं, इसके अलावा जो है ये कंडीशन कहीं भी सेटिस्फाई नहीं कर। अब नेक्स्ट हमें जो है वो कुछ मज़ीद इसकी जो एग्जांपल्स है उनके लिए हमने डिस्कस करना है कि ये एनालिटिक है या डिफरेंशिएबल है या नहीं। अब कहता है कि check analytic if f is differentiable, f differentiable है y is equal to x पे। ये हमें गिवन है कि ये y is equal to x वाली जो लाइन है जो ये 45 का एंगल बनाती है और जो फर्स्ट और थर्ड क्वाड्रेंट को बाइसेक्ट करती है, इस लाइन पे गिवन है कि ये फंक्शन f जो है वो डिफरेंशिएबल है। हमने चेक करना है कि ये एनालिटिक होगा कि नहीं होगा। ये एनालिटिक नहीं होगा Because anywhere because we have no such neighbourhood whose every point is differentiable. ये सिर्फ इस लाइन पे डिफरेंशिएबल है, इसकी इस लाइन पे अगर हम कोई पॉइंट लेते हैं और उस पर एक नेबरहुड लेते हैं तो इस पर किसी भी नेबरहुड पे ये डिफरेंशिएबल नहीं है। सिर्फ हमें इतनी बात गिवन है कि ये इस पॉइंट पे जो है, इस लाइन पे जो है वो डिफरेंशिएबल है। तो इसका मतलब है कि फिर ये फंक्शन जो है ये हमारा एनालिटिक नहीं होगा, क्योंकि एनालिटिक के लिए हमारे पास कंडीशन ये रिक्वायर्ड है कि उस पॉइंट पे भी ये डिफरेंशिएबल हो और उसकी नेबरहुड में भी क्या हो, डिफरेंशिएबल हो। नेक्स्ट हमारे पास ये एक फंक्शन है f of z is equal to e raise to power minus x into e raise to power minus iota y. इसकी हमने जो है वो अब Differentiability जो है वो डिस्कस करनी है। और जो हमें ये फंक्शन गिवन है e raise to power minus x, ये तो ऐसे ही रहेगा, लेकिन हमें पता है कि एक बात कि e raise to power iota theta जो है ये हमारे पास आइलर फार्मूला से ये हमारे पास होता है cos theta plus iota sine theta के इक्वल होता है। तो ये रिज़ल्ट हम यहाँ पर यूज़ करने जा रहे हैं इसके लिए e raise to power minus iota y के लिए। तो कोस में जब हम माइनस वाई पुट करेंगे तो कोस जो है वो हमारे पास हो जाएगा कोस इंटू माइनस वाई जब पुट करेंगे तो ये हमारा कोस वाई के इक्वल आ जाएगा, क्योंकि कोस जो है वो एक इवन फंक्शन है। ठीक है, अब साइन में जब हम पुट करेंगे, साइन में जब हमारे पास माइनस वाई आएगा तो ये हमारे पास माइनस जो है वो इसमें बाहर आ जाएगा, माइनस टाइम साइन वाई हमारे पास आ जाएगा, तो इसलिए ये नेगेटिव जो है वो यहाँ पर हमारे पास आ गया है बाहर। तो ये हमारे पास आ गया cos y plus iota sine y बन गया। अब इसमें जो रियल पार्ट है वो हमारा इतना आ रहा है e raise to power x cos y, ये हमारा रियल पार्ट आ रहा है, e raise to power minus x है, यहाँ पर टाइप नहीं हुआ, माइनस एक्स आएगा, और e raise to power minus x cos y जो है ये हमारा रियल पार्ट है, और e raise to power minus x sine y जो है और साथ एक ये नेगेटिव ये हमारे पास जो है वो इमेजिनरी पार्ट आ रहा है। इसकी जो है वो डेरिवेटिव्स, पार्शियल डेरिवेटिव्स हमने लेने हैं और बड़े ध्यान से जो इसके पार्शियल डेरिवेटिव्स आपने चेक करने हैं। एक तो ये नेगेटिव का ध्यान रखना है कि ये नेगेटिव साथ आएगा। अच्छा, अब इसका पार्शियल डेरिवेटिव लेने लगे हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्स। जब विद रिस्पेक्ट टू एक्स ले रहे हैं तो ये कोस वाई जो है वो एज अ कॉन्स्टेंट ट्रीट होगा, और e raise to power minus x का जब हम पार्शियल डेरिवेटिव लेंगे तो वो minus times e raise to power minus x आ जाएगा इंटू कोस वाई। ठीक है, अब हमारे पास वी, इसी तरह इसका जब हम विद रिस्पेक्ट टू वाई लेंगे यू का, तो e raise to power minus x ऐसे का ऐसे ही आ जाएगा, और कोस वाई का जो डेरिवेटिव है वो माइनस साइन वाई है, इसलिए ये नेगेटिव साइन आ गया। इसमें आपने साइंस का ख़ास तौर पे जो है वो ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट हम लोग जो है वो डेरिवेटिव लेने जा रहे हैं वी का। वी का विद रिस्पेक्ट टू लेने जा रहे हैं एक्स डेरिवेटिव। जब वी का with respect to x derivative लेंगे तो e raise to power minus x का जो डेरिवेटिव है वो हमारे पास minus e raise to power minus x आ जाएगा, ये भी पावर में माइनस ही है, तो ये minus e raise to power minus x आ जाएगा, तो ये हमारे पास यहाँ पर जो है वो प्लस हो जाएगा। अब यहाँ ये प्लस हो गया तो अब इसका वाई के रिस्पेक्ट से लेंगे तो minus e raise to power minus x ऐसे ही आ गया, और साइन का डेरिवेटिव जो है वो प्लस कोस वाई होता है, तो ये प्लस पॉजिटिव का कोस वाई जो है वो साथ आ गया।
अब यहाँ से हम क्लियरली देख सकते हैं कि हमारा जो है वो यू एक्स जो है, यू एक्स हमारे पास यहाँ पर ये आ रहा था यू एक्स, तो ये यू एक्स जो है वो हमारा वी वाई के इक्वल है। इसी तरह जो है हमारा वी एक्स वो माइनस टाइम्स यू वाई के इक्वल है। तो सी आर इक्वेशंस जो है वो हमारी सेटिस्फाई कर रही हैं और इसके ये जो डेरिवेटिव है ये हमारे पास जो है वो फिर हमारे पास कॉन्टीन्यूस भी हैं, इसके ये डेरिवेटिव्स और ये फंक्शन इटसेल्फ भी कॉन्टीन्यूस है, तो हेंस सी आर इक्वेशंस भी सेटिस्फाई कर रही हैं, तो फिर ये फंक्शन जो है वो डिफरेंशिएबल हो जाएगा एवरीवेयर। इसका मतलब है कि ये जो हमने एग्जांपल ली ये फंक्शन हमारा जो है वो एवरीवेयर डिफरेंशिएबल हो जाएगा। अब इसके जो बाकी पार्ट्स हैं उनके आपने खुद से जो है वो चेक करना है कि वो डिफरेंशिएबल हैं या नहीं है, और अगर नहीं है तो ऐसा कौन सा होल प्लेन में नहीं है तो ऐसा कौन सा पॉइंट आएगा जिस पे सी आर इक्वेशन सेटिस्फाई करेंगे और वो फंक्शन डिफरेंशिएबल होगा, ये आपने चेक करना है।